नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं गवर्नमेंट Employees News. सरकारी कर्मचारियों एवं pension भोगियों से जुड़ी हुई हर एक ताज़ा अपडेट का सबसे भरोसेमंद यूट्यूब चैनल। दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, नई pension स्कीम इतनी ही अच्छी तो सांसदों विधायकों पर भी इसे लागू करो। पुरानी pension को लेकर कर्मचारियों की हड़ताल पर हाई कोर्ट की टिप्पणी। दोस्तों, काफ़ी बड़ी खबर सामने आई है और आज इसी के बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। बने रहें आप इस वीडियो के साथ, वीडियो को पूरा देखें। दोस्तों, यदि आप भी सरकारी कर्मचारियों की मांग का समर्थन करते हैं तो इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट जरूर करें और इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें, जिससे उन तक ये खबर पहुँच सके और वो भी हाई कोर्ट के द्वारा की गई टिप्पणी के बारे में जान सकें। तो दोस्तों, यहाँ पर जैसे कि आप सभी को मालूम होगा, यूपी सरकार के राज्य कर्मचारियों की तरफ से पुरानी pension स्कीम को बहाल करवाने के लिए जोर शोर से हड़ताल की जा रही है और यहाँ पर केंद्र सरकार कर्मचारी भी पुरानी pension स्कीम को बहाल करवाने के लिए लगे हुए हैं। तो इसी बीच में पुरानी pension के लिए राज्य कर्मचारियों की हड़ताल को लेकर प्रदेश सरकार के रवैये पर हाई कोर्ट ने कड़ी टिप्पणी की है और कोर्ट ने पूछा है कि कर्मचारियों की सहमति लिए बिना उनका अंशदान शेयर में कैसे लगाया जा सकता है। नई pension स्कीम अगर इतनी ही अच्छी है तो उसे सांसदों और विधायकों पर भी क्यों नहीं लागू किया जा रहा है। राजकीय मुद्रणालय के कर्मचारियों की हड़ताल के कारण हाईकोर्ट की कॉज लिस्ट न छपने पर न्यायमूर्ति सुधीर अग्रवाल और न्यायमूर्ति राजेंद्र कुमार की पीठ ने स्वतः संज्ञान लेते हुए जनहित याचिका कायम की है और याचिका पर सुनवाई के दौरान कोर्ट ने टिप्पणी की कि सरकार करोड़ों रुपए की लूट खसोट वाली योजनाएँ लागू करने में नहीं हिचकती है तो फिर 30 से 35 साल सेवा करने वाले सरकारी कर्मचारियों को pension क्यों नहीं देना चाहती है। क्या सरकार कर्मचारियों को न्यूनतम pension देने का आश्वासन कि क्या सरकार कर्मचारियों को न्यूनतम pension देने का आश्वासन भी नहीं दे सकती? और कोर्ट का कहना है कि सांसदों और विधायकों को बिना किसी नौकरी या काम के pension दी जा रही है। ऐसे लोग वकालत या दूसरे व्यवसाय भी साथ में कर रहे हैं, जबकि सरकार की लंबी सेवा देने वाले कर्मचारियों को pension नहीं दी जा रही है। और पीठ का कहना है कि कर्मचारियों की हड़ताल से आम जनता का नुकसान होता है और कोर्ट ने कर्मचारी ने, कर्मचारी नेताओं से अपनी शिकायत और नई pension स्कीम की खामियों का ब्यौरा 10 दिन के भीतर अदालत में प्रस्तुत करने के लिए कहा है और सरकार को इस मामले पर विचार कर 25 फरवरी तक जानकारी देने का निर्देश भी यहाँ पर दिया गया है। तो दोस्तों, यहाँ पर काफ़ी अच्छी खबर ये सामने आई है और जब हाई कोर्ट ने यह टिप्पणी कर दी है और सरकार से भी जवाब मांगा है कि 25 फरवरी तक सरकार अपना जो रुख है वो स्पष्ट करे। साथ में ही कर्मचारी संगठनों से भी ये मांगा है कि 10 दिन के भीतर दोनों स्कीमों के जो बेनिफिट्स हैं और नुकसान है वो भी यहाँ पर हाई कोर्ट को बताया। तो दोस्तों, ये काफ़ी अच्छी खबर निकल के आई है। अब जिस तरीके से हाई कोर्ट ने यहाँ पर दखल देना शुरू कर दिया तो उम्मीद है कि सरकार भी इसके बारे में ज़रूर सोचेगी और कर्मचारियों को अच्छी खबर यहाँ पर ज़रूर मिलेगी। तो दोस्तों, काफ़ी अच्छी टिप्पणी यहाँ पर हाई कोर्ट की तरफ से की गई है। हालाँकि ये देर से आई है लेकिन अच्छी खबर है और अब नेताओं को भी ये सोचने को मजबूर हो जाएगा कि जब न्यायपालिका ने इसमें दखल देना शुरू कर दिया तो हो सकता है कि उनकी भी pension बंद हो जाए और उनको भी एनपीएस में कवर किया जाए।
तो काफ़ी अच्छी खबर दोस्तों यहाँ पर, उम्मीद करते हैं जरूर पसंद आई होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें और कमेंट जरूर करें और नई खबर जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। धन्यवाद।